तो पिछले एपिसोड में सभी लोग अपने अपने फैमिली मेंबर्स और फ्रेंड्स से मिलकर वापस आ गए थे, जिसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि सभी डीमन हंटिंग ग्रुप्स के मेंबर एक जगह पर इकट्ठा हुए होते हैं, क्योंकि ये लोग अब यहाँ से एक्सरसिज्म पास में जाने वाले थे। लेकिन तभी इसी वक्त यहाँ पर बहुत सारे एयरशिप आ जाते हैं, जिसे देखते ही ये सभी लोग काफी हैरान हो गए थे, क्योंकि आज तक इन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं देखा था। इसके बाद ये सभी एयरशिप अपने अपने जगह पर आकर कनेक्ट हो जाते हैं और फिर कैप्टन गामा इनसे बताता है कि तुम सभी इसी में बैठकर यहाँ से जाने वाले हो और इसीलिए अब तुम सभी इसके लिए रेडी हो जाओ। अब इसके बारे में सुनते ही सभी डीमन हंटिंग ग्रुप्स अपने अपने एयरशिप में जाने लगते हैं, लेकिन तभी इसी बीच हम देखते हैं कि लिन सिन और सीमा सियान इसके लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो गए होते हैं, जहाँ पर सीमा सियान लिन सिन से कहता है कि यह चीज तो बहुत ही ज्यादा कूल है और फिर लिन सिन से पूछता है कि क्या तुमने इसे पहले देखा था। लेकिन असल में आज लिन सिन भी पहली बार एयरशिप को देख रहा था और इसीलिए वो भी इसमें जाने के लिए काफी एक्साइटेड हो गया होता है। अब इसी के साथ हमें पता चलता है कि ये एयरशिप सप्लाई लेकर जा सकते हैं और इसके अलावा ये सभी वॉर भी कर सकते हैं। लेकिन इसी के साथ हमें यह भी पता चलता है कि इसे चलाने के लिए मैजिक क्रिस्टल की जरूरत होती है। तभी लिन सिन भी सीमा सियान से कहता है कि आज तक हमने ऐसा कोई चीज नहीं देखा था और इसीलिए वो उससे कहता है कि चलो हम इसके अंदर जल्दी से चलें, क्योंकि मैं इसके एक्सपीरियंस को फील करना चाहता हूँ। अब इतनी बात कहने के बाद वे दोनों दौड़ते हुए उसके अंदर जाने के लिए रेडी हो गए थे, लेकिन तभी सीमा सियान लिन सिन को पहले अंदर जाने से रोक देता है और कहता है कि सबसे पहले मैं इसके अंदर जाना चाहता हूँ। जिसके बाद हम देखते हैं कि लिन सिन भी इसके बारे में कुछ नहीं कर पाता और इस तरह से सीमा सियान सबसे पहले एयरशिप के अंदर चला जाता है। अब इस बात के वजह से लिन सिन को सीमा सियान के ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा आने लगा था, लेकिन तभी हाओ चेन और शायर भी यहाँ पर आ जाते हैं और हाओ चेन इससे कहता है कि चलो अब ये नौटंकी करना बंद करो, क्योंकि अब हमें बिना देरी किए यहाँ से निकलना है। जिसके बाद हम देखते हैं कि लिन सिन भी इसके इस बात को सुनकर शांत हो गया था और फिर वो भी इनके साथ में अंदर जाने के लिए रेडी हो जाता है। लेकिन तभी इसी वक्त इनको पता चलता है कि कैप्टन गामा से मिलने के लिए कोई लेडी यहाँ पर आई हुई है, लेकिन पता नहीं क्यों वो कैप्टन गामा के ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा थी और इसीलिए हम देखते हैं कि वो उसे लगातार थप्पड़ भी मार रही होती है। अब इस नजारे को देखते ही सीमा सियान और उसके सभी साथी काफी हैरान हो गए थे और इनको समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरकार वो लेडी जंप लगाते हुए उसे थप्पड़ क्यों मार रही है। लेकिन तभी कैप्टन गामा गुस्सा करते हुए इनके तरफ देखता है, जिसके बाद ये सभी तुरंत अपने एयरशिप के अंदर चले जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वो लेडी असल में कैप्टन गामा की वाइफ होती है और इसीलिए कैप्टन गामा उससे कहता है कि क्या तुम्हारा हाथ जख्मी तो नहीं हो गया। अब इसके बारे में पता चलते ही ये सभी काफी हैरान हो गए थे और लिन सिन कहता है कि क्या इस बुरे आदमी के पास में वाइफ भी है। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि सीमा सियान इसमें से सबसे ज्यादा एक्साइटेड हो गया था और वो कैप्टन गामा के वाइफ को देख कहता है कि यह तो बहुत ही स्पाइसी वाइफ है और इसीलिए मैं भी फ्यूचर में ऐसा ही वाइफ चाहता हूँ। वहीं उधर कैप्टन गामा की वाइफ उससे कहती है कि मुझे चार या पाँच साल से तुम्हारे बारे में कोई न्यूज नहीं मिला था, जिसके वजह से मुझे तो लग रहा था कि तुम मर चुके हो। अब इसके बारे में सुनते ही कैप्टन गामा तुरंत उसे अपने पास खींचकर उसे गले से लगा लेता है और फिर उससे कहता है कि अगर तुम्हें मेरे बारे में कोई न्यूज़ नहीं मिला, तब यह चीज़ तुम्हारे लिए सबसे अच्छी न्यूज़ है। और इसी के साथ वो उसे बताता है कि उसे भी उसके बारे में बहुत ज़्यादा चिंता थी। उधर सीमा सियान इन दोनों के बीच के सीन को बहुत ही ध्यान से देख रहा था और कहता है कि कैप्टन गामा ने तो अपने नर्मता का यूज़ करते हुए उसे अपने कब्जे में कर लिया, लेकिन तभी इसी बीच हम देखते हैं कि कैप्टन गामा अपनी वाइफ को किस भी करने लगा था, जिसे देखते ही यह सब और भी ज़्यादा हैरान हो गए थे। और इसी के साथ हम देखते हैं कि हाओ चेन भी शायर की तरफ़ देख रहा था, लेकिन असल में शायर इसे नहीं देख सकती थी और इसीलिए उसे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं चलता। वहीं अब कैप्टन गामा ने भी अपने वाइफ को नीचे उतार दिया था और फिर उससे कहता है कि अब मुझे यहाँ से जाना होगा। यह देख लिन सिन समझ जाता है कि कैप्टन गामा भी अब जल्दी ही एयरशिप के अंदर आने वाला है और इसीलिए वो सभी से कहता है कि अब हमें अपने सीट पर जाकर बैठ जाना चाहिए, जिसके बाद हम देखते हैं कि कैप्टन गामा की वाइफ उसे आज भी गुड बाय कहते हुए काफ़ी उदास हो गई थी, क्योंकि उसे इसके बारे में कोई अंदाज़ा नहीं था कि कैप्टन गामा अब कितने साल के बाद वापस आएगा और फिर पता नहीं कब वो उसे अपने गले से लगा पाएगी। वहीं अब कैप्टन गामा भी इधर एयरशिप के अंदर आ गया था, जहां पर उसकी तरफ़ देखते हुए चेरी चेन को हँसी आने लगती है। लेकिन हम देखते हैं कि कैप्टन गामा इस बात के ऊपर थोड़ा भी ध्यान नहीं देता, क्योंकि अब वो यहाँ से एक्सरसिज्म पास में जाने के लिए रेडी हो गया था। इसके बाद हम देखते हैं कि मैजिक क्रिस्टल जैसे ही इसमें एक्टिवेट हो जाती है, तब इसके वजह से ये सभी एयरशिप यहाँ से जाने लगे थे। लेकिन वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि कैप्टन गामा की वाइफ अभी भी उसे देख रही थी और इसी के साथ आज फिर से वो उसे गुड बाय कहकर काफ़ी उदास हो गई थी। अब इसी तरह से ये लोग यहाँ से आगे बढ़ते हुए होली सिटी से निकल गए थे और इन सभी का एयरशिप अब एक घने बादलों के बीच में आ गया था, जहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत ही खतरनाक तरीके से बिजली चमक रही थी और इसीलिए इस बात से इसमें से कई लोग डरे हुए थे। लेकिन तभी इसी बीच कैप्टन गामा भी इसके बारे में बताने के लिए यहाँ पर आ जाता है और वो इनसे कहता है कि आज तुम सभी पहली बार ह्यूमन बॉर्डर बैटल फ़ील्ड में जा रहे हो, इसीलिए मैं सबसे पहले इसके बारे में एक्सप्लेन कर देना चाहता हूँ कि आखिरकार एक्सरसिज्म पास को ही तुम्हारे लिए क्यों चुना गया। और इसके बाद वो इनसे कहता है कि इसका मेन रीजन ये है कि सभी सिक्स बॉर्डर गेट्स में ह्यूमन डीमन वारफेयर पावर का डिस्ट्रीब्यूशन सेम नहीं है, क्योंकि सोवर नाइट टेंपल को ड्रैगन पास के द्वारा गार्ड किया जाता है, जहां पर हज़ारों मील की दूरी में केवल बर्फ़ ही बर्फ़ फैला हुआ है और वहां पर तुम्हें एक इंच ग्रास भी देखने के लिए नहीं मिलेगा। और इसीलिए यहाँ पर खराब एनवायरमेंट और डिवाइन सील नाइट के होने के वजह से बहुत ही कम अटैक सहने पड़ते हैं। लेकिन मैजिक टेंपल जिसे कि गैलियन पास के द्वारा गार्ड किया जाता है, वह विजार्ड के पावरफुल अटैक मैजिक के ऊपर डिपेंड है, जिसके वजह से यहाँ पर मैजिक का बहुत ही ज़्यादा रोल होता है। और इसीलिए इस जगह में बहुत ही ज़्यादा शांति है, क्योंकि वहाँ पर बहुत ही कम अटैक होते हैं। लेकिन साउथ ईस्टर्न का किला जिसे कि वॉरियर टेंपल के द्वारा गार्ड किया जाता है और इसके अलावा सोल सोल जिसे कि टेन थाउज़ेंड बिस्ट पास के द्वारा गार्ड किया जाता है, वे दोनों डीमन रेस के कैपिटल के बहुत ही ज़्यादा नज़दीक हैं, जिसके वजह से सभी सिक्स बॉर्डर गेट में से यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा बैटल होते हैं।
और इसीलिए यह जगह बहुत ही ज्यादा खतरनाक भी है। इसी तरह से कैप्टन गामा आगे बताता है कि जेन नान पास, जिसे कि हीलिंग टेम्पल के द्वारा गार्ड किया जाता है, वहाँ की सिचुएशन भी उतनी ज्यादा अच्छी नहीं होती, लेकिन फिर भी दूसरे टेम्पल के मदद के वजह से यहाँ का डिफेंस बहुत ही ज्यादा ताकतवर है। इसीलिए डीमन रेस यहाँ पर अटैक करने के लिए हमेशा ही अलग अलग अपने स्ट्रेटजी का यूज करते रहते हैं। और फिर आखिर में इनसे बताता है कि एक्सरसिज्म पास को असेसिन हॉल के द्वारा गार्ड किया जाता है, जो कि असल में रॉयल डीमन माउंटेन रेंज के मिडिल में लोकेटेड है। और यह जगह बिल्कुल एक हेवनली रिफ्ट वैली के जैसा है, जो कि डीमन आर्मी को यहाँ पर आने से ब्लॉक करता है। इसी के साथ कैप्टन गामा इनसे कहता है वैसे तो यहाँ पर लगातार अटैक होते रहते हैं, लेकिन फिर भी उनके अटैक को रोकना असेसिन हॉल के लिए बहुत ज्यादा इजी होता है। इसीलिए कैप्टन गामा इनसे कहता है कि तुम्हारे सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए तुम्हारा वहाँ पर जाना ज्यादा सेफ होगा, जहाँ पर कि तुम अपने पहले मिशन को कंप्लीट करोगे। लेकिन इसी के साथ वो इनसे कहता है कि बैटलफील्ड में टीम वर्क का होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि इसी चीज पर तुम्हारे डीमन हंटिंग ग्रुप का परफॉर्मेंस डिपेंड करेगा। और इसीलिए अगर तुम स्वार्थी होकर केवल मेरिट पॉइंट के लिए पीछा करोगे, तब इसके वजह से ऐसा हो सकता है कि तुम इस मिशन के दौरान अपने टीम मेंबर को भी खो दोगे। और इसीलिए अगर कहीं ऐसा हो गया तो तुम्हारे टीम को इस जगह से डिसबैंड कर दिया जाएगा, जिसके बारे में सुनते ही ये सभी काफी हैरान हो गए थे। और तभी कैप्टन गामा इनसे कहता है कि जैसे ही तुम होली सिटी से बाहर निकले थे, तुम्हारा टीम कंपटीशन उसी समय से शुरू हो गया था। इसके बाद वो इनको गुड बाय बोलकर अचानक से यहाँ से चला जाता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि डीमंस ने इनके एयरशिप के ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया था और अब इसके वजह से ये सभी यहाँ पर बहुत ही बड़ी परेशानी में आ गए थे। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अब यहाँ पर बहुत सारे फ्लाइंग डीमंस आ गए थे, जो कि लगातार इनके एयरशिप के ऊपर अटैक करने लगे थे। अब इसके बारे में पता चलते ही हाओ चेन काफी हैरान हो जाता है और कहता है कि फोर्थ रैंक वाले इतने सारे फ्लाइंग डीमंस यहाँ पर कैसे आ गए। लेकिन असल में अब इनके पास इसके बारे में सोचने का कोई भी मौका नहीं बचा था, क्योंकि वे फ्लाइंग डीमंस इनके एयरशिप के अंदर आने की भी कोशिश करने लगे थे। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि अचानक से यहाँ पर झटका लगने के वजह से वे सभी यहाँ से गिरने वाले होते हैं और इसीलिए ये लोग एक दूसरे को बचाने के लिए यहाँ से लटक जाते हैं। लेकिन तभी इसी वक्त इनको पता चलता है कि इनके एयरशिप का फ्यूल टैंक और ऑटोमेशन सिस्टम पूरी तरह से खराब हो गया है, जिसके बाद हम देखते हैं कि चेरी चेन इस बात से बहुत ज्यादा परेशान हो गई थी, क्योंकि अगर इनके एयरशिप का एनर्जी पूरी तरह से खत्म हो गया तब उसके बाद इनका एयरशिप यहाँ से नीचे गिरकर क्रैश हो जाएगा और इसीलिए हो सकता है कि वे सब इसमें मारे भी जाएंगे। अब इसके बारे में सुनते ही बाकी लोग भी और ज्यादा परेशान होने लगे थे, क्योंकि अब यहाँ की सिचुएशन पूरी तरह से खराब हो गई थी, जबकि फ्लाइंग डीमंस इनके ऊपर लगातार अटैक कर रहे थे। यह देखते ही हाओ चेन तुरंत हाओ यू को बाहर निकाल लेता है और उसे अपने फ्लोटेशन टेक्निक का यूज करने के लिए कहता है। अब इसके बारे में सुनकर हाओ यू भी इनकी मदद करने के लिए रेडी हो गया था और इसी के साथ वो तुरंत यहाँ पर अपने फ्लोटेशन टेक्निक का यूज भी करने लगता है, जिसके मदद से हाओ चेन और उसके सभी साथी फिर से एयरशिप के अंदर आ गए थे।
लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि यहाँ पर खतरा बहुत ही ज्यादा बड़ा था और इसीलिए हाओयू लगातार अपने फ्लोटेशन टेक्निक का यूज करके इनकी मदद कर रहा होता है। लेकिन हाओचेन को पता था कि इस तरह से वे लोग यहाँ पर ज्यादा देर के लिए सेफ नहीं रहेंगे और इसीलिए वो इनसे कहता है कि हमें एयरशिप को फ्लाई कराने के लिए कोई दूसरा तरीका खोजना होगा, जिस पर चेरी चेन इनसे कहती है कि अब तो हमारे एयरशिप का ऑटोमेशन सिस्टम भी खराब हो चुका है, जिसके वजह से अब यह ऑटोमेटिक नहीं उड़ेगा और इसीलिए अब इसे किसी को मैनुअली ऑपरेट करना होगा। तब इसके बारे में सुनकर हाओचेन उससे कहता है कि शायद तुम इसके बारे में बहुत ही अच्छे से जानती हो और इसीलिए मुझे ऐसा लगता है कि शायद तुम इसे ऑपरेट भी कर पाओगी। और इसी के साथ वो उससे पूछता है कि क्या हम इसके फ्यूल को किसी दूसरे चीज से रिप्लेस कर सकते हैं, जिस पर चेरी चेन कहती है कि मैंने तो इसे पहले कभी नहीं किया था, लेकिन हम इसके बारे में एक बार ट्राई करके देख सकते हैं। और इसके अलावा अगर इसके फ्यूल के बारे में बात किया जाए तो वह बिल्कुल स्पिरिचुअल पावर के जैसा ही होता है, जिसके बारे में सुनते ही लिनसिन कहता है कि मैं इसे करने के लिए रेडी हूँ। लेकिन फ्लाइंग डीमंस ने अब इनके ऊपर और भी खतरनाक तरीके से अटैक करना शुरू कर दिया था, जिसके वजह से इनकी परेशानी यहाँ पर और भी ज्यादा बढ़ गई थी। यह देख हाओ चेन चेरी चेन और लिन सिन से कैबिन के अंदर रहने के लिए कहता है ताकि वो एयरशिप को कंट्रोल कर सके, जबकि वो सीमा सियान और वेंगयुआन से इनके पीछे रहने के लिए कहता है ताकि वो इन दोनों को प्रोटेक्ट कर सके। इसके बाद हाओ चेन डिसाइड करता है कि वो और शायर एयरशिप के ऊपर जाएंगे और वो फ्लाइंग डीमंस को इसके ऊपर अटैक करने से रोकेंगे। इसी के साथ वो इनसे कहता है कि अब यहाँ पर हमारे जिंदगी और मौत का सवाल है और इसीलिए हमें किसी भी कीमत पर यहाँ पर फेल नहीं होना है। अब इतनी बात कहने के बाद हाओचेन और सायर केबिन से बाहर आ गए थे और वो फ्लाइंग डीमंस को इसके ऊपर अटैक करने से रोकने लगे थे। अब इसका अगला एपिसोड भी कुछ घंटों में आ जाएगा, लेकिन अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना और अगर आप इसके अगले पार्ट के लिए एक्साइटेड हो तो कमेंट करके जरूर बताना।